khelo india युवा गेम्स 2024 का समापन हो चुका है और महाराष्ट्र इस बार की विजेता रही है। फ्रेंड्स, आपको बताना चाहता हूँ महाराष्ट्र की ये तीसरी जीत थी khelo india युवा गेम्स में। तो फ्रेंड्स, ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और ट्रेंडिंग है। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो तो फ्रेंड्स वो सभी क्वेश्चन जो आपके exam के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हो आपको किसी और वीडियो पे डिपेंड रहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मैं आपके लिए कंप्लीट वीडियो लेकर आया हूँ। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ khelo india युवा गेम्स के बारे में। khelo india युवा गेम्स, जिसे कि हम khelo india youth games भी बोलते हैं, शॉर्ट में बोलते हैं के आई वाई जी, भारत में स्कूल और कॉलेज के छात्रों के लिए एक राष्ट्रीय स्तर की बहुविषयक खेल प्रतियोगिता है। यह खेल प्रत्येक वर्ष जनवरी या फरवरी में आयोजित किए जाते हैं, जो भारत सरकार की khelo india पहल का हिस्सा है। उद्देश्य जान लेते हैं, खेल संस्कृति को बढ़ावा देना और ज़मीनी स्तर पर खेल प्रतिभाओं को पहचान दिलाना है। युवा खेलों के पिछले पांच संस्करण दिल्ली, पुणे, गुवाहाटी, पंचकुला और भोपाल में आयोजित किए गए थे। khelo india youth games दो श्रेणियों में आयोजित किए जाते हैं, अर्थात 17 वर्ष से कम उम्र के स्कूली छात्र और 21 वर्ष से कम उम्र के कॉलेज के छात्र। नेक्स्ट अगर इंपॉर्टेंट पॉइंट से हम समझें, महाराष्ट्र और हरियाणा को छोड़कर किसी भी अन्य टीम ने आज तक khelo india youth games का खिताब नहीं जीता है। मतलब फ्रेंड्स अभी तक दो ही राज्य की टीम विजेता रही है, महाराष्ट्र और हरियाणा, ठीक है। और 2024 में कौन रही है? महाराष्ट्र की टीम। ये भी आपको ध्यान रखना है। khelo india युवा गेम्स 2024 के बारे में हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जान लेते हैं, इसके बाद हम क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि इसका आयोजन कब से कब तक हुआ। 19 जनवरी से 31 जनवरी 2024 तक khelo india युवा गेम्स 2024 का आयोजन हुआ है। आयोजन स्थल की बात कर लेते हैं, तमिलनाडु के चार शहरों में इसका आयोजन हुआ है। चार शहरों के नाम आपको बता देता हूँ, चेन्नई, त्रिची, मदुरै और कोयम्बटूर, ये आपको ध्यान रखना है। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें शुभंकर क्या है khelo india युवा गेम्स 2024 का, तो वो है वीरा मंगाई, रानी वेलु नचियार, ये है शुभंकर। फ्रेंड्स ये आप फोटो में देख सकते हो। संस्करण है छठवां, कुल खेलों का आयोजन हुआ इसमें 26 और पहला स्थान मिला है महाराष्ट्र को। महाराष्ट्र ने कुल एक सौ अट्ठावन पदक जीते हैं। और आपको बताना चाहता हूं कि किस मंत्रालय द्वारा ये आयोजित किया जाता है, युवा मामलों एवं खेल मंत्रालय के द्वारा khelo india युवा गेम्स का आयोजन किया जाता है और वर्तमान वर्तमान में अनुराग ठाकुर इसके प्रमुख हैं। khelo india शीतकालीन खेल 2024 कहाँ पर होंगे ये भी आपको बता देता हूँ, लद्दाख और जम्मू कश्मीर में। और इसका जो शुभंकर है वो है शीन ए शी, ठीक है, जो कि एक हिम तेंदुआ है। I hope friends आपको ये जो मैंने क्विक रिवीजन करवाया khelo india युवा गेम्स 2024 के बारे में अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब फ्रेंड्स हमारा क्वेश्चन स्टार्ट हो जाता है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, khelo india युवा गेम्स 2024 की पदक तालिका में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है?
राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए महाराष्ट्र। महाराष्ट्र राज्य जो है khelo india युवा गेम्स 2024 की पदक तालिका में पहले स्थान पर रहा है। डिटेल में अगर हम समझें, khelo india youth games 2024 में महाराष्ट्र ने अपना चौथा खिताब जीता है। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है, इससे पहले महाराष्ट्र जो है फ्रेंड्स 2019 में, 2020 में और 2023 में खेलो इंडिया युवा गेम्स का खिताब जीत चुका है। मतलब टोटल मिला के चार बार महाराष्ट्र ने ये खिताब जीता है। अब देखो फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने आपको ये तो बता दिया कि जो महाराष्ट्र है ये पहले स्थान पर रहा है खेलो इंडिया युवा गेम्स 2024 में, ठीक है, एक सौ अट्ठावन पदक के साथ। अब मैं आपको ना टॉप थ्री जो है मेडल टैली में वो आपको डिटेल में बता देता हूँ, क्योंकि इसमें से क्वेश्चन ज़रूर आएंगे। देखो महाराष्ट्र मैंने आपको बताया नंबर एक पर रहा है एक सौ अट्ठावन पदक के साथ, सत्तावन इसमें गोल्ड है, अड़तालीस रजत है, तिरपन कांस्य है। वहीं अगर हम बात करें नंबर दो पे, नंबर दो पे तमिलनाडु रहा है, कुल अंठानवे पदक जीते हैं, अड़तीस स्वर्ण है इसमें, इक्कीस रजत है, उनतालीस कांस्य है। नंबर तीन पे हरियाणा को स्थान मिला है, कुल 103 पदक जीते हैं हरियाणा ने और 103 पदक में 35 स्वर्ण है, बाईस रजत है, छियालीस कांस्य है। ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स। ये जो मैंने आपको मेडल टैली बताया ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम में पूछ लेंगे, बताओ कि पहले नंबर पे कौन रहा, आप बोलोगे महाराष्ट्र रहा। महाराष्ट्र ने कुल कितने पदक जीते? एक सौ अट्ठावन पदक जीते हैं सबसे ज़्यादा। पूछेंगे सबसे ज़्यादा गोल्ड किस टीम ने जीता, सबसे ज़्यादा गोल्ड जीता महाराष्ट्र की टीम ने सत्तावन। ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, छठवें khelo india युवा गेम्स 2023-24 का आयोजन किस राज्य में हुआ है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए तमिलनाडु। तमिलनाडु राज्य में फ्रेंड्स छठवें khelo india युवा गेम्स 2024 का 2023-24 का आयोजन किया गया है, इंपॉर्टेंट रहेगा। छठवें khelo india युवा गेम्स 2024 का आयोजन तमिलनाडु के चार शहरों में आयोजित किया गया है। ये चार शहर हैं चेन्नई, त्रिची, मदुरै और कोयम्बटूर। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, और फ्रेंड्स अगर हम बात करें तमिलनाडु की, तमिलनाडु की लोकेशन आपको बता देता हूँ फ्रेंड्स। ये आपके सामने हमारा प्यारा भारत है, ठीक है। और यहाँ पे फ्रेंड्स ये जो आप देख रहे हो ना साउथर्न स्टेट, ठीक है, ये जो दक्षिणी राज्य आपको दिख रहा है पीले रंग का, यही है तमिलनाडु। तमिलनाडु की स्थापना हुई थी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। राजधानी है चेन्नई, मुख्यमंत्री एम के स्टालिन है, गवर्नर हैं आर एन रवि। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, वर्ष 2024 में khelo india युवा गेम्स का कौन सा संस्करण आयोजित हुआ है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी छठा। 2024 में फ्रेंड्स khelo india युवा गेम्स का छठा संस्करण आयोजित हुआ है। और आपको बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स जो पहले पांच संस्करण है ये कब कब हुए थे ये आपको बता देता हूँ। पहला संस्करण 2018 में हुआ था। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछ लें, बताओ ये जो khelo india युवा गेम्स है इसका पहला संस्करण कब खेला गया था? 2018 में खेला गया था। कहाँ पर? नई दिल्ली में, ठीक है, पहले वाला इंपॉर्टेंट है। दूसरा संस्करण 2019 में हुआ था पुणे महाराष्ट्र में। तीसरा संस्करण 2020 में गुवाहाटी असम में। चौथा संस्करण 2021-22 में पंचकुला में। पांचवा संस्करण 2022-23 में भोपाल मध्य प्रदेश में। और इस बार वाला कहाँ पर हुआ? तमिलनाडु में।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, khelo india युवा गेम्स 2024 का आयोजन कब से कब तक हुआ है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए 19 जनवरी से 31 जनवरी 2024 तक। khelo india युवा गेम्स 2024 का जो आयोजन है 19 जनवरी से 31 जनवरी 2024 तक हुआ है। नेक्स्ट है, छठवें khelo india युवा गेम्स 2023-24 का उद्घाटन किसने किया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने छठवें khelo india युवा गेम्स 2023-24 का उद्घाटन करा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने चेन्नई के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में khelo india youth games 2023-24 का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, छठवें khelo india युवा गेम्स 2023-24 में कितने खेलों को शामिल किया गया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी 26। छठवें khelo india युवा गेम्स 2023-24 में कुल मिलाकर 26 खेलों को शामिल किया गया है। नेक्स्ट है, छठवें khelo india युवा गेम्स 2023-24 के इतिहास में पहली बार 2024 में किस नए खेल को शामिल किया गया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी स्क्वैश। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, छठवें khelo india युवा गेम्स 2023-24 में पहली बार 2024 में किस खेल को प्रदर्शन खेल के रूप में प्रदर्शित किया गया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी सिलंबम। ठीक है, नेक्स्ट है, छठवें khelo india युवा गेम्स 2023-24 में सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक किस राज्य ने जीते हैं? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी महाराष्ट्र ने। महाराष्ट्र ने फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा गोल्ड जीता है। डिटेल में अगर मैं आपको बताऊं तो महाराष्ट्र ने फ्रेंड्स कुल मिला के सत्तावन गोल्ड जीते हैं। नंबर टू पे तमिलनाडु है अड़तीस गोल्ड और नंबर तीन पे हरियाणा पैंतीस गोल्ड। और अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा पदक किसने जीते हैं तो महाराष्ट्र ने जीते हैं एक सौ अट्ठावन, तमिलनाडु ने जीते हैं अंठानवे और हरियाणा ने जीते हैं एक सौ तीन। और फ्रेंड्स आप ये बोलोगे कि देखो सबसे ज़्यादा पदक तो हरियाणा, दूसरे नंबर पे तो हरियाणा ने सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं, लेकिन हरियाणा को तीसरा स्थान क्यों मिला? देखो फ्रेंड्स, जोन सी टीम सबसे ज़्यादा गोल्ड जीतती है ना, रैंकिंग उसके अकॉर्डिंग होती है, इसलिए नंबर एक पे महाराष्ट्र को मिला, नंबर टू पे तमिलनाडु आया। ठीक है, तमिलनाडु ने गोल्ड ज़्यादा जीता था as compare to Haryana. Next है हमारा क्वेश्चन, khelo india युवा गेम्स का खिताब सबसे ज़्यादा बार किस राज्य ने जीता है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी महाराष्ट्र। khelo india युवा गेम्स का खिताब सबसे ज़्यादा जीता है महाराष्ट्र ने। महाराष्ट्र 2019, 2020, 2022-23 और 2023-24 में शीर्ष स्थान पर रही है। khelo india युवा गेम्स 2023-24 में टॉप टू में पहली बार हरियाणा बाहर हुआ है। इस बार टॉप टू में महाराष्ट्र और तमिलनाडु रहे हैं। हरियाणा 2023-24 में खेलों में तीसरे स्थान पर रहा है।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, khelo india युवा गेम्स का पुराना नाम क्या था? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का option B, Khelo India school games. Khelo India school games जो है ये khelo india युवा गेम्स का पुराना नाम था। वर्ष 2019 में खेलो इंडिया स्कूल गेम्स का नाम बदलकर khelo india युवा गेम्स रखा गया था। अगला क्वेश्चन है हमारा, 2018 में khelo india युवा गेम्स का पहला संस्करण कहां पर आयोजित किया गया था? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी, नई दिल्ली। याद रखना है आप सभी को, 2018 में khelo india युवा गेम्स का पहला संस्करण कहां पर हुआ था? नई दिल्ली में। पहले संस्करण की विजेता टीम रही थी हरियाणा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है। फ्रेंड्स, मेरी कोशिश यही रहती है कि कम टाइम में मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेंट दे सकूँ। अगला क्वेश्चन है हमारा, khelo india योजना के तहत प्रतिभाशाली खिलाड़ियों को आठ वर्षों तक प्रतिवर्ष कितनी धनराशि वार्षिक वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पाँच लाख रुपए। नेक्स्ट है, छठवें khelo india youth games 2023-24 का शुभंकर क्या है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वीरा मंगाई। वीरा मंगाई 2023-24 में khelo india youth games की का शुभंकर है, ठीक है, ये आप फोटो में देख सकते हो। नेक्स्ट है, khelo india युवा गेम्स का मुख्यालय कहाँ पर है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए, नई दिल्ली। नई दिल्ली में khelo india युवा गेम्स का हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, khelo india युवा गेम्स 2023-24 का टाइटल स्पॉन्सर कौन था? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का option A, sports for all, यानी कि एसएफए। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, khelo india youth games का आयोजन प्रत्येक कितने वर्षों के अंतराल पर होता है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स हमारा ऑप्शन ए, एक वर्ष। प्रत्येक वर्ष आयोजित किया जाता है khelo india youth games, ठीक है। इसको सत्रह नंबर क्वेश्चन कर लो आप। अब देखो फ्रेंड्स, मैं आपके लिए ना कंप्लीट टेबल लेकर आया हूँ, ठीक है, khelo india youth games के बारे में। और उससे पहले आपको बताना चाहता हूँ कि आप ना मेरा मोबाइल एप्लीकेशन ज़रूर इंस्टॉल कर लेना, Ravi Study I Q G के नाम से है, प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, ठीक है। तो यहाँ पे आप जाके हर ट्रेंडिंग टॉपिक का टेस्ट लगा सकते हो, ठीक है, क्योंकि आपको पता है टेस्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम से पहले। तो आप प्ले स्टोर में जाके इंस्टॉल कर लीजिए इसको। अब मैं आपको बता देता हूँ पूरी लिस्ट। पहला संस्करण 2018 में खेला गया, दिल्ली में हुआ था। पहला स्थान मिला था हरियाणा को, दूसरा महाराष्ट्र को। दूसरा हुआ था 2019 में पुणे महाराष्ट्र में, विजेता रही थी महाराष्ट्र। तीसरे नंबर, तीसरा संस्करण हुआ था 2020 गुवाहाटी असम में, विजेता रही थी महाराष्ट्र। चौथा संस्करण 2022 में खेला गया, 2021 वाला, पंचकुला हरियाणा में हुआ था और विजेता भी हरियाणा ही रही थी। पांचवें संस्करण की बात कर लेते हैं, 2023 में हुआ है।
आयोजन स्थल है इसका भोपाल, मध्य प्रदेश और विजेता रही है महाराष्ट्र। और 2024 वाला कहाँ पर हुआ? 2024 वाला हुआ तमिलनाडु में और विजेता कौन सी टीम रही? महाराष्ट्र ही रही इसमें भी, ठीक है। आई होप फ्रेंड्स आपको ये टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आपके लिए दो क्वेश्चन का टेस्ट आ गया है जिसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है और लास्ट में ना फ्रेंड्स आपके लिए ना को मैं बताने वाला हूँ कि आप अपने Ravi Sir की जो eBOOK है वो कैसे बाय कर सकते हो करंट अफेयर की, ठीक है, और बाकी Subject की। तो सबसे पहले आप टेस्ट लगा लीजिए। पहला क्वेश्चन है, छठवें khelo india युवा गेम्स 2024 में सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक किस राज्य ने जीते हैं? चार ऑप्शन है आपके पास। दूसरा है, छठवें khelo india युवा गेम्स 2023-24 का उद्घाटन किसने किया है? दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स आपने अपना फीडबैक भी ज़रूर देना है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको वीडियो कैसी लगती है, ठीक है फ्रेंड्स। और आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आ गया है कि आप हमारी वेबसाइट को पे जाइए W W W dot Ravi books P D F dot com, ठीक है। गूगल पे जाके आपको सर्च करना है इस वेबसाइट को Ravi books P D F dot com. यहाँ पे आप जाके आप Ravi Sir की जो Polity की eBOOK है, current affairs की eBOOK है, मतलब ऑल Subject की eBOOK को आप बाय कर सकते हो और अपने exam की तैयारी को मजबूत कर सकते हो कम टाइम में। आपके Ravi Sir ने बेस्ट कंटेंट रखा है अपनी eBOOK में। और फ्रेंड इस टाइम जो हमारी current affairs की eBOOK है वार्षिकी 2023, वो ट्रेंडिंग चल रही है, ठीक है। और 2024 की eBOOK भी आ चुकी है, उसका लिंक भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा इस वेबसाइट के ऊपर, वहाँ से जाके आप बाय कर सकते हो W W W dot Ravi books P D F dot com. तो चलिए फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.